दोस्तों ये वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है। ऐसा वीडियो यूट्यूब पे किसी भी चैनल पे आपको नहीं मिलने वाला है। इतना डिटेल एनालिसिस है इस वीडियो में। Jamia Class 11 का, आर्ट्स का, कॉमर्स का और साइंस का कट ऑफ बताऊंगा। कितने स्टूडेंट फॉर्म अप्लाई करते हैं, कितने एंट्रेंस एग्जामिनेशंस में अपीयर होते हैं, आपका क्या चांस है इस साल होने का और कैसे आप तैयारी करें और किस प्लेटफॉर्म पर तैयारी करिएगा। तो दोस्तों वीडियो को तुरंत लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए। और फटाफट आपको बताता हूं कि जामिया में क्लास 11th में एडमिशंस के लिए कट ऑफ कितना होना चाहिए आर्ट्स एंड कॉमर्स साइंस में, और कितने स्टूडेंट इस साल अप्लाई किए थे और कितने के चांस है इस साल होने, यानी आपका कितना प्रोबेबिलिटी है एडमिशन होने का। तो दोस्तों हम लोग अपने TBIT Classes ऐप पे कंप्लीट गाइडेंस दे रहे हैं जामिया का क्लास 11th का भी, 9th का भी, 6th का भी, एएमयू का भी, बीएचयू का भी। और आपकी दुआएं रही तो आने वाले दिनों में ग्रेजुएशंस का, पोस्ट ग्रेजुएशन का, पीएचडी का, रिसर्च का भी एंट्रेंस एग्जामिनेशंस का प्रिपरेशंस करवाएंगे। हम लोग टेस्ट सीरीज करवाते हैं, थ्योरी करवाते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर आपको देते हैं, फ्री स्टडी मटेरियल देते हैं, क्वेश्चंस बैंक भी देते हैं। डाउनलोड ऐप कर सकते हैं हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। चलिए फटाफट आपको बताते हैं कि इस साल कितने फॉर्म्स आए थे जामिया मिलिया इस्लामिया में एडमिशन के लिए। तो टोटल 17,256 एप्लीकेशंस आए थे। कितना दोस्तों? सत्रह हजार, one seven, seventeen thousand two hundred and fifty six applicants आए थे, यानी एप्लीकेशन भरे गए थे। अब इनमें कितने लोग एंट्रेंस एग्जामिनेशन देने आए और कितने लोग नहीं आए, ये देखिएगा, ये कमाल की बात है। तो दोस्तों देखिए 11, 12 और 13 जुलाई को टेस्ट हुआ था। इसमें देखिए 11th में, 11th कॉमर्स में 76% स्टूडेंट आए थे। टोटल 11th क्लास के जो स्टूडेंट थे कॉमर्स के लिए 1893 और आर्ट्स के लिए 2797 और साइंस के लिए 12,566। तो इसका 74% आपको निकाल कर दिखाऊंगा और इस अमाउंट का 77% और इस अमाउंट का 76% इन्होंने एंट्रेंस एग्जामिनेशन ओरिजिनली आके दिल्ली में दिया है। बाकी लोग कितने एब्सेंट हुए थे उसका भी डेटा लेके आया हूं। ऐसा वीडियो आपको यूट्यूब पे बिल्कुल नहीं मिलेगा। और आप लोगों के प्यार से, आप लोगों के दुआओं से, आप लोगों का विश से ये चैनल सेंट्रल यूनिवर्सिटी का नंबर 1 तो है ही, और भर भर के आप लोगों को लाइक कमेंट शेयर आते हैं। इसके लिए हाथ जोड़कर आपको बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों देखिए ये डेटा है, मैं डेटा आपको बहुत प्यार से प्रिपेयर किया हूं। तो सबसे पहले देखते हैं कि 11 साइंस में सीटें कितनी है। देखिए स्कूल जो है जामिया सीनियर सेकेंडरी स्कूल है, Syed Abid Hussain senior secondary school से। इसके बाद हम कट ऑफ पे बात करेंगे। Jamia girls senior secondary school है, एडिशनल सीट्स है under self finance scheme Jamia girls senior secondary school. तो सीटें देख सकते हैं आप 40, 70, 20 और 30। मैंने क्या किया, इन चारों टेबल को जोड़ दिया, जोड़ के यहां दिखा दिया कि 11 साइंस में टोटल सीटें कितनी है 160, 11 आर्ट्स में टोटल सीटें हैं 190, कॉमर्स में टोटल सीटें हैं 140। ठीक है, तो आपको ये जोड़ने की जरूरत नहीं है, मैं आपके लिए जोड़ दिया हूं। तो साइंस के लिए 160 सीटें हैं, आर्ट्स के लिए 190 और कॉमर्स के लिए 140। तो इसमें देखेंगे कि आर्ट्स में सबसे ज्यादा सीटें हैं। और देखिए फॉर्म एप्लीकेंट्स किस किस स्ट्रीम में कितने आए हैं। 12,566 फॉर्म अप्लाई हुए हैं, जिनमें से 74% अपीयर हुए हैं। तो इसका निकालेंगे 74% 12,566 का, तो 9,299 आएगा। यानी 9,000 बंदों ने, 9,299 बंदों ने एग्जाम दिया है 11 साइंस का। ठीक है, ये फॉर्म अप्लाई हुआ था लेकिन कुछ लोग अब्सेंट हो गए। तो समझ लीजिए 9 3 12 होता है, तो 3000 के आसपास एग्जाम दिए ही नहीं है। कितना? 3000 के आसपास एग्जाम दिए ही नहीं है। 11 आर्ट्स की बात करें तो इसमें सत्ताईस सौ संतानवे फॉर्म अप्लाई हुए थे, 77% अपीयर्ड हुए हैं। तो टोटल जो एग्जामिनेशन देने वाले कैंडिडेट्स हैं वो इक्कीस सौ चौवन है, यानी 2000 ही आसपास आर्ट्स का फॉर्म भर के एग्जाम दिया है, यानी एंट्रेंस एग्जामिनेशन दिल्ली में देने आए हैं। बाकी देखिए 600-700 के आसपास एब्सेंट रहे हैं। इलेवेंथ कॉमर्स की बात करें तो इसमें अठारह सौ तिरानवे फॉर्म अप्लाई हुआ है और इसमें एग्जाम देने वाले जो बच्चे आए हैं वो चौदह सौ उनतालीस। ठीक है, अब मैंने इस डेटा को लेकर कैलकुलेट किया फर्दर आपके सुविधा के लिए, आपके हित के लिए, आपके परिवार के हित के लिए, देश के हित के लिए मैंने आपको और इसको कंपाइल करके डेटा एनालिसिस किया है। और इसमें मैंने पाया है कि देखिए टोटल फॉर्म अप्लाई करने वाले तो इतने हैं, अब इनसे कोई लेना देना नहीं, फॉर्म तो कोई भी अप्लाई करके एग्जाम दे उन लोगों का ही क्राइटेरिया काउंट करूंगा कि जो लोग दिल्ली में आए और एग्जाम दिए हैं उनका ही कंपटीशन काउंट होगा। तो बानवे सौ निन्यानवे बंदे ने एग्जाम दिया है, ठीक है, और 160 सीटें हैं। तो हर अंठावन बंदों पे एक सीट बुक होगा, यानी अंठावन कैंडिडेट्स में से एक का सिलेक्शन होगा। मोटा मोटी समझ लीजिए कि 60 बंदों पे एक बंदे का सिलेक्शन होगा, यानी 60 बच्चों पे एक बच्चे, 60 बच्चों में से एक का सिलेक्शन हो जाएगा। ये प्रोबेबिलिटी है एक बट्टा अंठावन। अब आर्ट्स में देखिए, आर्ट्स में जो प्रोबेबिलिटी है वो है आपका इक्कीस सौ चौवन लोगों ने तो एग्जाम दिया है आके दिल्ली में और एक सौ नब्बे सीटें हैं, ज्यादा सीटें हैं। तो एक बट्टा ग्यारह यानी हर एक ग्यारह बंदों में से एक बंदे का सिलेक्शन होगा, यानी हर एक ग्यारह स्टूडेंट्स में से एक स्टूडेंट का सिलेक्शन होगा। ये है कमाल की बातें। अब देखिए कॉमर्स की बात करें तो कॉमर्स में बहुत कम कैंडिडेट्स आईपीआर हुए हैं, फॉर्म ही कम भरा है और एंट्रेंस एग्जामिनेशंस भी कम दिए हैं। तो चौदह सौ उनतालीस चौदह सौ उनतालीस बच्चों ने तो एग्जाम दिल्ली आकर दिया है और एक सौ चालीस सीटें हैं, तो एक बट्टा दस यानी हर एक कॉमर्स में एंट्रेंस एग्जामिनेशंस देने वाले में से दस बच्चों में एक बच्चों का सिलेक्शन होगा, यानी एक बटा दस है प्रोबेबिलिटी, यानी सबसे ज्यादा जो चांसेस है आपके होने का वो है इलेवन कॉमर्स में। तो आगे अगर अगले साल के लिए भी आप फॉर्म अप्लाई करेंगे तो ध्यान रखिए आप तीनों में अप्लाई कर दीजिए, जिसमें आपका लक हो उसमें आपका हो जाएगा। अब कट ऑफ से पता चलेगा कि किसमें कितना नंबर लाएंगे, तो आपका साइंस मिलेगा, आर्ट्स मिलेगा, कॉमर्स मिलेगा। मैं कट ऑफ बताता हूं, उससे पहले एक छोटा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे रहा हूं कि देखिए जो कैंडिडेट साइंस में भरता है वो ज्यादातर आर्ट्स में भी भर देते हैं, कॉमर्स में भी भर देते हैं। यानी साइंस में सबसे ज्यादा इसलिए होता है, क्यों होता है ये मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि जामिया मिलिया इस्लामिया में बीटेक है और बीडीएस भी है, तो मेडिकल और इंजीनियरिंग में जो इंटर्नशिप मिलता है उसको फायदे के लिए स्कूल में भर भर के बंदे आते हैं, खासकर साइंस के लिए। आर्ट्स के लिए कम कंपटीशन इसलिए है कि आर्ट्स का जो है स्पेशलाइजेशन कोई ऐसा कोर्स नहीं है जो कि अदर यूनिवर्सिटी में ना होता हो। अदर यूनिवर्सिटी में भी बीटेक होता है, जैसे यूपीटीयू की बात करें, लेकिन एक लाख दस हजार फीस लगता है, तो जामिया में बीस बाईस हजार में आपका बीटेक हो जाता है और एक लाख यूपी के सरकारी कॉलेज में आपको देना पड़ता है। तो बीटेक में जामिया में लोग आना पसंद करेंगे क्योंकि फीस कम है। उसी तरह बीडीएस जो है डेंटल या मेडिकल के पढ़ाई प्राइवेट में बहुत ही महंगा है, पच्चीस पच्चीस लाख सालाना देना पड़ता है एमबीबीएस कोर्स करने के लिए। तो आप समझ सकते हैं कि साइंस में क्यों इतना भीड़ है, इसका मैंने आपको कारण बता दिया है। और आर्ट्स में भी आप जरूर भरें, कॉमर्स में भी जरूर भरें, और ये देख ले किसमें चांस ज्यादा है सिलेक्शंस का, क्योंकि हो सकता है कि आपको कम नंबर में जामिया जैसा सेंट्रल यूनिवर्सिटी में पढ़ने का मौका मिल जाए। और मेरी दुआ हमेशा रहेगी कि आप लोग जरूर जामिया जैसे इंस्टीट्यूशंस का फायदा उठाएं। दिल्ली यूनिवर्सिटी है, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी है, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी है, बहुत कम फीस है और बहुत अच्छा पढ़ाई होता है, जिससे आपका करियर बहुत अच्छा सेट हो जाता है। अब हम लोग बढ़ते हैं, फटाफट बढ़ते हैं किस पे, कट ऑफ पे। आर्ट्स का कट ऑफ देखिए, देखिए पहली लिस्ट आती है तो उसमें कुछ और कट ऑफ होता है, दूसरी लिस्ट आती है, तीसरी आती है, चौथी मैंने एवरेज लिया है कि लास्ट आती है, ज्यादातर चौथी ही लिस्ट लास्ट आती है। तो चौथी लिस्ट में इलेवन आर्ट्स के देखिए जनरल कैंडिडेट्स का अड़तालीस नंबर पे, यानी सौ नंबर में जिसका आर्ट्स में अड़तालीस से ऊपर है उसका इस साल सिलेक्शन हो जाएगा। यानी अगर आपने पचास नंबर लाया है किसमें, आर्ट्स में, तो आप बिल्कुल बल्ले बल्ले हैं। मुस्लिम कैंडिडेट्स का भी लगभग जनरल कैटेगरी के आसपास होता है, ऐसा नहीं कि मुस्लिम में बहुत ज़्यादा छूट है और जनरल में बहुत ज़्यादा मारामारी है। आप देख सकते हैं चौथा लिस्ट में आर्ट्स, ये देखिए चौथे लिस्ट में आर्ट्स में जनरल कैंडिडेट्स का 100 में जिन्होंने 48 मार्क्स हासिल किया है, यानी 100 नंबर में जिसको 48 नंबर मिला है, निगेटिव मार्किंग तो नहीं है, बिल्कुल मैं आपको बता दे रहा हूँ निगेटिव मार्किंग नहीं है। तो जितने आपके क्वेश्चन सही हुए होंगे इस साल या अगले साल सही होंगे, अगर आप 50 नंबर भी लाते हैं तो आपका आर्ट्स में हो जाएगा, चाहे आप जनरल कैंडिडेट्स हैं, मुस्लिम कैंडिडेट्स हैं, और जे एंड के कैटेगरी वालों उसका और कम होता है और लड़कियों का इससे और कम होता है, सीटें भी ज़्यादा है। अब हम लोग बढ़ते हैं फटाफट कॉमर्स की तरफ, फिर साइंस की तरफ आते हैं और वीडियो हो जाएगी खत्म। तो दोस्तों देखिए ये है फोर्थ लिस्ट है, जनरल कैटेगरीज है, मुस्लिम कैटेगरीज है, मुस्लिम ओबीसी एसटी है और जे एंड के कैटेगरीज है। ये है कॉमर्स के लिए। तो कॉमर्स के लिए देखिए कट ऑफ अगर आपका 68 नंबर से एबव है तो आपका जनरल कैटेगरी में आपका सिलेक्शन हो जाएगा। मुस्लिम कैटेगरी की बात करें तो आपको मुस्लिम कैटेगरी भी लगभग जनरल कैटेगरी के आसपास है। मुस्लिम ओबीसी में एक नंबर का अंतर है और जे एंड के कैटेगरीज में चौवन का। तो समझिए 65 से एबव अगर लाएंगे, इस साल कॉमर्स का पेपर थोड़ा टफ आया है, तो अगर 65 से एबव नंबर लाएंगे तो इस साल आपको कॉमर्स में होने का चांस है, और 50 से एबव लाएंगे तो आपको आर्ट्स में हो जाएगा, 50 एंड एबव लाएंगे तो आर्ट्स में हो जाएगा, और कॉमर्स में सिक्सटी फाइव एंड एबव में आपका सिलेक्शन हो जाएगा। हो सकता है कि इस साल पेपर टफ है तो और नीचे जा सकता है, और नीचे जा सकता है, डिपेंड करता है कि स्टूडेंट का कितनी तैयारी थी। तो कोरोना में मान के चला जाता है कि कम होगा, लेकिन ये पिछले साल का है, अच्छा खासा कट ऑफ गया है। अब साइंस की बात कर लेते हैं। तो साइंस की बात करें तो जनरल कैटेगरीज का देखिए 73, मुस्लिम कैटेगरी का 73, मुस्लिम वुमेन का 69। तो देख सकते हैं कि सबसे ज्यादा जो कट ऑफ गया है 73 इसमें गया है। इसमें देखिए इसमें 70 का नामो निशान नहीं है, आर्ट्स में भी 70 का नाम निशान नहीं है। तो साइंस का कट ऑफ सबसे ज्यादा जाता है 73 मार्क्स। कितना? 73 मार्क्स। मुस्लिम कैटेगरीज का भी जनरल कैटेगरीज के आसपास रहता है। मुस्लिम लड़कियों का थोड़ा सा एक दो नंबर कम रहता है और पीडब्ल्यूडी के लिए तो बहुत कम 40-50 में हो जाता है। तो साइंस का अगर टारगेट करते हैं तो 75 का नंबर का टारगेट रखिए, कॉमर्स के लिए करते हैं तो 65 का रखिए, आर्ट्स के लिए करते हैं तो आप 50 रखिए। ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा, बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया होगा कि मैं कह रहा हूं कि अगर आप अगर आप बहुत दिल से पढ़ाई करना चाहते हैं तो सबसे अच्छा है कि आप टारगेट रखें। किसका किसका टारगेट रखना है?
आपको टारगेट रखना है कि आपको कम से कम 50 लाएंगे तो आपका हो जाएगा आर्ट्स में, और कॉमर्स में आप पैंसठ और साइंस में पचहत्तर, पचास पैंसठ पचहत्तर, पचास पैंसठ पचहत्तर, पचहत्तर से अब साइंस के लिए, पैंसठ से ऊपर कॉमर्स के लिए, पचास से ऊपर आर्ट्स के लिए। ये टारगेट है, बट डिपेंड करता है, एक दो नंबर प्लस माइनस होते रहते हैं हर साल, डिपेंड करता है कि क्वेश्चंस का लेवल क्या है और स्टूडेंट की तैयारी क्या है। तो दोस्तों हम लोग अपने TBIT Classes app पे आपको बहुत अच्छे से तैयारी करवा रहे हैं और बहुत कम फीस है, ना के बराबर फीस है। एज ए फिजिकल कोचिंग करते हैं तो आपको दस हज़ार से ऊपर ही लेते हैं, लेकिन हम लोग अपने ऐप पे एक हज़ार के आसपास में, अगर किसी को चाहिए कि मुझे सिर्फ टेस्ट सीरीज चाहिए तो उसको पाँच सौ रुपया में टेस्ट सीरीज मिल जाएगा। किसी को चाहिए कि मुझे दस साल का previous year question paper solve चाहिए तो उसको पाँच सौ में मिल जाएगा। अगर किसी को चाहिए कि फ्री स्टडी चाहिए, क्वेश्चन बैंक भी चाहिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर का डिटेल सॉल्यूशन चाहिए, थ्योरी चाहिए, टेस्ट चाहिए, तो मात्र एक हज़ार में आप हमारे ऐप पे तैयारी कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक है, उसको क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अपने दोस्तों को, यारों को, फैमिली मेंबर को इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, ताकि उनको भी ज्ञान हो, इल्म हो, उनको भी ज्ञान हो, इल्म हो, क्योंकि ज्ञान, इल्म, एजुकेशन बहुत ज़रूरी है। हुनर है तभी कदर है, हुनर है तभी कदर है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक you take good care of yourself. जय हिंद, जय जामिया।